राम राम किसान भाईयो मैं नित्यर फिट से हजिरू हूँ आपके अपने चैनल Fertilizer Expert में किसान भाईयो आज का जो हमारा topic है आज का हमारा topic होने वाला है Tata के एक product के बारे में जी हां किसान भाईयो जिस product के बारे में बात करने वाले हैं इसका नाम है Rally Gold, यह एक ऐसा प्रोडक्ट है कि जब से यह मार्केट में आया है और आज तक इसने बहुत ही अच्छी तरीके से एक पकड़ मार्केट में बनाई हुई है, इसके अंदर इतने सारे खाद मिक्स करके इसे तयार किया गया है कि इसका उपयोग जो भी किसान लेता है, वो इसका दिवाना हो जाता है, इस कंपनी का कोई पिर्चार ये पिर्चार नहीं हो रहा है, यह आप सभी अच्छी तरीके से जानते हैं कि इस चैनल पर सिर्फ आपको बिलकुस सही, साटीक और सुनिश्चित जानकारी में देने की कोसिस करता हूं, जिससे कि जो कि डोज है, क्या इसकी कीमत है, कौन-कौन सी फर्सलों में इसका उपयोग कर सकते हैं, कॉम्बिनेशन क्या है इसका, रेन फास्ट एक्टिविटी भी इसकी कैसी है, और कितने दिन तक ये आपको रिजल्ट निकाल करके देगा, सब कुछ मैं इस वीडियो में आपको बतान में कि ये आखिर का क्या है, तो इसके अंदर किसान जो सबसे पहले आपको मिल जाता है, माइक्रो राजा, माइक्रो राजा की जो इसके अंदर मात्रा देखने को मिलती है, वो मिलती है 25.3% के आसपस इसके अंदर माइक्रो राजा आपको देखने को मिल जाता है, दूसरा इसके अंदर देखने को मिलता है, humic acid, humic acid की जो मात्रा इसके अंदर दी गई है, वो 18.9% दी गई है, यह आप बड़ी अच्छी तरीके से जानते हैं, कि humic acid हमारी फर्स लो के लिए कितना ज़्यादा जरूरी होता है, उसी तरीके से जो माइक्रो राजा इसके अंदर दिया जबकि ascorbic acid जो इसके अंदर दिया गया है, वो 12.3% के आसपस आपको देखने को मिल जाता है, amino acid भी इसके अंदर देखने को मिलता है, और amino acid भी हमारी फर्स लो के अंदर काफी सांदर तरीके से, काफी अच्छी तरीके से किसानवाईयों कार्या करता है, और amino acid की जो मात्र जांकारी मैंने दे रखी है, तो ये सब कुछ इसके अंदर दिया गया है, इनका जब एक साथ मिक्चर तयार करके, हमारी फिर्स लोग के अंदर डाला जाता है, तो किसान में हमारी फिर्स लोग के अंदर किस तरीके से एकार्य करते हैं, क्या फादे होते हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ, जैसे ही टाटा के रैली गोल्ट का उपयोग, आप अपनी फर्सलों के अंदर करेंगे, तो किसान में पिरकास संसलेशन की किरिया होती है, इसकी मात्रा बढ़ जाती है, पिरकास संसलेशन की किरिया तेज हो जाती है, जिससे जो हमारा पोदा होता है बिल्कुल हरा भरा होना सुरू जाता है यदि पीलापन पहले से था वो गायब हो जाता है दूसरा किसार में जड़ों का जो विकास होता है जड़ों का विकास बहुत ही तेजी के साथ होना सुरू हो जाता है فاسپورس की जो मात्रा होती है वो धीरे धीरे करके बढ़नी सुरू जाती है जिससे ज़ड़े होती है वो काफी तेजी के साथ नीचे फैलती रहती है और हमारा जो पोदा होता है अच्छी तरीके से गिरोथ करनी सुरू कर देता है साथी साथ हमारी फसल की फूल के इसे फूल की संक्या बिल्कुल भी नहीं गिंगी फूलों की संक्या बढ़ेगी और फूलों में दोनों में व्रध्दी हो करके साथ साथ हमारी उस पैदावार को किसान भलाय हो ये लगद लगद 10 से लेके 15 पिर्तिसत तक बढ़ा जिता है बहुती सांदर तरीके से ये हमारी फसलों के उपर कार्य करके चलता है, हमारी फसल की गुणवत्ता को सुधार देता है, हमारी फसल की यदि उसके अंदर पहले से मुझू जो तत्वों पड़े हुए हैं, वे हमारी फसलों तक नहीं पोच पा रहे हैं, हमारी फसलों की तक पुचाने में मदद करता है साथ इसाथ किसान भाईयों हमारी फसल के अंदर जो रोग पिर्दरोद चमता होती है उसे भी ये बढ़ा जिता है तो बहुत सारे कारिया ये करता है इसका उपयोग करके आप देख सकते हैं और जिन मेरे प्यारे किसान भाईयों ने इसका हो सके अब बात करते हैं इसका उपयोग हम कौन कौन सी फसलों में कर सकते हैं तो इसका उपयोग अनार में कर सकते हैं केले में कर सकते हैं सेब में कर सकते हैं लोकी हो तोरी हो भिंडी हो गिलकी हो टमाटर हो कुल मिला करके मेरा कहना यह है चाहें तो आपकी तिलहनी फसल हो दलहनी फसल हो या फिर बागवानी फाली फसल हो हर तरह की फसल के अंदर आप टाटा के रैली गोल्ट का उप्योग कर सकते हैं कोई भी साइड इफेक्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा सिर्फ और सिर्फ या आपकी फसल के अंदर बेनेफिट देने में आपको मुनाफ़ा बढ़ाने में ही आपकी मदद करेगा तो इस तरीके से आप इसका उप्योग कर सकते हैं अब बात करते हैं इसकी डोज की कि इसकी डोज हमें कैसी लेनी हैं कितनी डोज हमें इसकी लेनी हैं तो जो हमारा पोडर फॉंग वाला आता है इसके बारे में हम बात कर लेते हैं तो किसान में इसका यदि हम इस प्रे की बात करूं तो 100 ग्राम पिर्ती एकड़ के हिसाब से आपको इसका इस प्रे अपनी फस्तों के अंदर करना है यदि आप ड्रिप विधी में देना चाहते ह कि इसके combination जो हम मिलाएंगे कि हम किसी अन्य कीटनासक की साथ या फंगी साइट की साथ मिला सकते हैं या फिर नहीं तो किसान में किसी भी कीटनासक की साथ या फिर फंगी साइट की साथ आपको इसे नहीं मिलाना है आप इसे किसी टोनिक की साथ मिला लीजिए कोई भी दिक आपको इसे नहीं मिलता है अब बात कर लेते हैं कि कीमत में इसकी कीमत आप को मिल जाएगी तो इसकी दू आपको को देखने को मिलएगा यह लगबग 600 से ले करके साड़े 600 मार्फे में देखने को मिल जाताला जो रेल्ट में देता है più अपने इस इस्प्रे किया तो कितने टैम बात बरसात होनी चाहिए तो लगवग चार से लेके पांच घंटे के बाद यह दी बरसात होगी तो आपको यह अच्छे रेल्ट निकाल करके दे सकता है रिजल्ट टाइम की बात करो तो इसका जो रेल्ट आपको मिलता है वो लगवग आप इसका उप्योग करेंगे तो हमारे बीच का जमाव करने में यह काफी ज़्यादे महत देगा दूसरा किसमे जो हमारी फसल वेजटेवी गिरोथ में होती है उस समय पर आप इसका इस्प्रे कर सकते है उस समय पर भी आप इसका इस्प्रे कर सकते है इसका उप्योग कर स झालबेज़ झालबेज़!